Hello friends, welcome to sikho saral. दोस्तों आज मैं आपको सिखाने वाला हूं despacito प्ले करना, और वो भी बहुत ही सरल तरीके से। इस वीडियो की बहुत रिक्वेस्ट आती जा रही है, हर कोई इस धुन को सीखने की डिमांड कर रहा है। काफ़ी टाइम हो गया था मगर मैं इस रिक्वेस्ट को पूरा नहीं कर पाया था, और इसके लिए मैं उन सभी लोगों से माफ़ी चाहता हूं जो लोग इसके लिए काफ़ी टाइम से रिक्वेस्ट कर रहे थे। आज मैं आप लोगों की रिक्वेस्ट को पूरा कर रहा हूं। कल ही मैंने इस गाने को सुना, बहुत ही खूबसूरत धुन है इसकी, मुझे भी बहुत प्यारा लगा ये गाना। तो चलिए सीख लेते हैं इसको। नमस्कार, मेरा नाम है संजय और आप देख रहे हैं sikho saral. तो चलिए शुरू करते हैं। इस धुन को मैंने अपने हिसाब से कुछ लाइनों में तैयार किया है। तो पहले मैं एक लाइन को बजा के दिखाऊंगा और उसके बाद उसी लाइन को मैं आपको स्टेप बाय स्टेप नोटेशन के साथ बताता चलूँगा, और जिस लाइन को मैं आपको समझा रहा हूँ उस लाइन की नोटेशन भी आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे होंगे।
तो इस धुन को हम स्टार्ट करेंगे हायर ऑक्टेव के डी से।
तो पहली लाइन है, स्लो देखिए इसको, नोटेशन है इसके डी सी शार्प बी। अगली लाइन है, स्लो देखेंगे, notation D C sharp B A G. अगली लाइन, पिछली लाइन में और इस लाइन में कोई खास अंतर नहीं है, जो लास्ट वाला नोट है वो चेंज हो गया है। पिछली लाइन में लास्ट नोट था जी और इस वाली लाइन में लास्ट नोट हो गया है एफ शार्प। स्लो देखते हैं इसको, नोट देखेंगे D C sharp B A F sharp. Next slow देखेंगे, नोट्स देखेंगे D C sharp D E C sharp. ये आपकी चार लाइनें कंप्लीट हो गई। अब इन चार लाइन को मैं एक साथ बजा के दिखा देता हूँ। अब इसके आगे बढ़ते हैं, अगली लाइन है, स्लो देखेंगे इसको, नोटेशन देखेंगे, B, F sharp, B, C sharp, D, E, D, C sharp, B, A, G, D, D. मैं हर लाइन को स्लो भी बता रहा हूँ और साथ में नोटेशन भी बता रहा हूँ, मगर ये वाली लाइन जो है ये थोड़ी लंबी भी है और थोड़ी इसमें स्पीड भी है, तो इसके लिए आप टेंशन ना लें। मैं इस लाइन को समझने में आपको और आसान कर देता हूँ। उस लाइन को मैं और अच्छे से आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। जो भी लाइन थोड़ी डिफिकल्ट होगी या जिस लाइन की थोड़ी स्पीड होगी तो उस लाइन को मैं थोड़ा और डिटेल से आपको बता दूंगा, जिससे कि आपको समझने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होगी। तो इस लाइन को मैं थोड़ा विस्तार से आपको समझा देता हूँ। पहले एक बार मैं आपको बजा के दिखा देता हूँ। सबसे पहले आप दबाएंगे बी, फिर हल्का सा पॉज रहेगा, फिर उसके बाद जो बाकी के नोट हैं वो तेजी से आएंगे, फिर जी पे आके हल्का सा पॉज हो जाएगा, उसके बाद डी आएगा दो बार। फिर से समझ लीजिए, पहले हम प्ले करेंगे बी, फिर उसके बाद आगे के जो नोट्स हैं उनको हम थोड़ा स्पीड के साथ और कंटिन्यू लेके चलेंगे, जैसे जी तक। यहाँ पर आके हम हल्का सा रुक जाएंगे, रुकने के बाद फिर हम डी दो बार दबाएंगे। फिर से देखिए, बी दबाया, थोड़ा सा रुक गए, फिर फिर रुक गए, उसके बाद फिर इस तरीके से। अब आप समझ गए होंगे। सबसे पहले हम बी दबाएंगे, फिर उसके बाद हल्का सा रुक जाएंगे, उसके बाद फिर कंटिन्यू आएंगे यहाँ तक, जी तक, फिर यहाँ पे रुक जाएंगे, फिर उसके बाद दो बार डी दबा देंगे। अब इसके बाद अगली लाइन है, स्लो देखेंगे, नोट्स देखेंगे, D A D A D A D E C sharp. इस लाइन के लिए भी मैं थोड़ा टिप्स दे देता हूं आपको। देखिए, पहले आपको D A D A D A तीन बार करना है, D A D A D A। उसके बाद एकदम से आपको डी ई और सी शार्प बजा देना है इस तरीके से। पहले आपको ऐसे रुक जाना है, फिर उसके बाद इस तरह से बजेगी। तो कैसे बजेगी ये? इस तरीके से। अब इसके बाद फिर से दोनों लाइन रिपीट हो जाएंगी। अब इसके बाद अगली लाइन है, स्लो देखेंगे इसको, नोट्स देखेंगे इसके, बी बी बी, फिर C sharp D C sharp D C sharp D C sharp B। अगली लाइन है, स्लो देखेंगे इसको, नोट्स देखेंगे इसके, B B C sharp D C sharp D C sharp D E A। तो ये किस तरह से बजेगी? ये तो सिंपल है, इसको बताने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद अगली लाइन है, स्लो देखेंगे, नोट्स देखेंगे, A A A, three time A, उसके बाद D C sharp D C sharp D E C sharp. अब अगली लाइन है despacito. तो पहले देखते हैं despacito, स्लो देखेंगे, नोट्स देखेंगे, D, C sharp, B, F sharp. ये तो बहुत सिंपल सी लाइन थी। अब इसके बाद जो लाइन आती है वो है, इसको स्लो देखेंगे, नोट्स देखेंगे इसके, F sharp, F sharp, F sharp, F sharp, चार बार F sharp, B, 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 पांच बार बी, फिर उसके बाद ए, बी, जी। इस लाइन का भी मैं आपको तरीका बता देता हूँ क्योंकि काफ़ी फास्ट है ये लाइन, तो थोड़ी दिक्कत होगी। मैं आपको इसको समझा देता हूँ ताकि आपको आसानी से समझ में आ जाएगी। तो सबसे पहले आप एफ शार्प को चार बार प्ले करेंगे काफ़ी तेज़ी से। तेज़ी इसकी क्या रहेगी मैं आपको बता देता हूँ। आप एक से लेकर चार तक गिनती गिन लीजिएगा, वन टू थ्री फोर, इस तरीके से। फिर से देखिए, वन टू थ्री फोर। उसके बाद बी पर भी सेम अप्लाई करेंगे, one two three four, one two three four. पहले हमें एफ शार्प पे करना है, वन टू थ्री फोर, उसके बाद बी पर वन टू थ्री फोर। उसके बाद बाकी बचे चार नोट, उनको हम तेज़ी से अप्लाई करेंगे। बाकी जो इसके बाद नोट हैं वो हैं बी, ए, बी, जी। तो उसको किस तरह से अप्लाई करेंगे, इस तरीके से। फिर से देखिए, पहले हमें एफ शार्प चार बार तेज़ी से, फिर उसके बाद बी चार बार तेज़ी से, फिर थोड़ा सा पॉज होगा, उसके बाद फिर जो एकदम से नोट हमें प्ले करना है वो है बी, ए, बी, जी। तो पहले हम, उसके बाद, फिर उसके बाद, फिर से देखिए, पहली, दूसरा, फिर, ठीक है। अब आप समझ गए होंगे इस लाइन को भी। अब अगली लाइन जो मैं बजाने जा रहा हूँ बिल्कुल सेम ऐसे ही बजेगी, बस उसमें और इसमें अंतर ये हो जाएगा कि लाइन के जो नोट हैं वो चेंज हो जाएंगे, जो नोट्स हैं वो बिल्कुल चेंज हो जाएंगे, मगर जो टाइमिंग है, जो गति है वो बिल्कुल सेम रहेगी, टेम्पो बिल्कुल सेम रहेगा, बस जो नोट्स हैं वो चेंज हो जाएंगे। आप ध्यान से देखिए, अगली लाइन है हमारी बिल्कुल सेम है, बस नोट्स का अंतर है। अब देखिए इसको, इससे पहले वाली जो हमने लाइन बजाई थी वो कहाँ पर ख़त्म होती है और वहीं से हमारी दूसरी लाइन शुरू हो जाएगी। देखिए हमारी पहली वाली लाइन कहाँ पर ख़त्म हुई थी जो हमने इससे पहले बजाई थी, ये देखिए, यहाँ हमारी जी पर ये लाइन ख़त्म हो गई थी। अब इसी जी से हमें नेक्स्ट लाइन को उठाना है, तो यहीं से हमें इस लाइन को बजाना है। फिर से एक बार मैं आपको बजा के दिखा दूँ। देखिए मैं यहीं से बजा रहा हूँ। तो देखा आपने, इसी जगह से जहाँ से ये वाली लाइन ख़त्म हुई वहीं से हमें दूसरी लाइन को उठाना है। तो पहले तो हम इसको स्लो देख लेते हैं, नोटेशन देख लेते हैं इसके। जी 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 जी, चार बार जी। इसके बाद B B B B B, पांच बार बी। इसके बाद सी शार्प, डी, ए। अब इसका बजाने का तरीका क्या है, बिल्कुल वैसे ही है जैसे हमने इससे पहले वाली लाइन बजाई थी, बिल्कुल सेम ऐसे ही बजेगी। एक बार मैं फिर से इसको भी समझा देता हूँ आपको। हमें इसको चार बार बजाना है जी को तेजी के साथ, जैसे हमने पहले वाली लाइन बजाई थी। तो चाहे आप काउंट भी कर सकते हैं इसको, एक दो तीन चार। फिर इसके बाद हमें बी को प्ले करना है चार बार, ठीक है। इसको भी चाहे आप काउंट कर सकते हो, एक दो तीन चार। इसके बाद जो आगे के नोट लगेंगे वो हमें एक साथ लगाने हैं, जैसे हमने पहली वाली लाइन में लगे थे। आगे वाले नोट कौन कौन से बचे इसमें, बी, सी शार्प, डी और ए। अब इन चारों नोटों को हमें तेजी से लगाना है। कैसे? इस तरीके से, इस तरीके से। तो पहले क्या, फिर उसके बाद फिर से देखिए, अब फास्ट देखिए। अब इसके बाद जो अगली लाइन है वो भी बिल्कुल ऐसे ही बजेंगी जैसे ये दोनों लाइन बजी थी, बस नोट्स का अंतर हो जाएगा। तो पहले मैं आपको अगली लाइन बजा के दिखाता हूँ। पहले इसको स्लो देख लेते हैं, नोट्स देख लेते हैं इसके। ए ए ए ए, चार बार ए। उसके बाद D D D D D D, छह बार डी। इसके बाद ई, सी शार्प। बजाने का तरीका बिल्कुल वैसे ही है जैसे हमने पिछली दोनों लाइन को सीखा, वैसे ही ये भी बजेगा, सिर्फ नोट्स का अंतर हो गया, बाकी टेम्पो वही रहेगा। कहाँ पर पॉज होना है बिल्कुल वैसे ही पॉज होना है, टेम्पो वही रहेगा, स्पीड वही रहेगी, कहाँ पर रुकना है, कितना रुकना है, सेम बिल्कुल वैसे ही रहेगा। इसको भी मैं आपको समझा देता हूँ। ए को हमें चार बार प्ले करना है तेजी के साथ, चाहे आप काउंट कर सकते हैं।
वन टू थ्री फोर। उसके बाद डी को भी ऐसे ही करना है, वन टू थ्री फोर। उसके बाद जो आगे के नोट हैं, दो बार डी और ई और सी शार्प, यानी कि चार जो नोट हैं वो बिल्कुल हमें वैसे ही लगाने हैं जैसे हमने पिछली लाइनों में लगाए हैं, तेजी के साथ, इस तरीके से। फिर से देखिए, ये चार बार, डी भी चार बार, फिर उसके बाद जो बचे नोट हैं दो बार डी और ई और सी शार्प, उनको कैसे लगाएंगे, फिर से देखिए इस तरीके से, इस तरीके से। तो मेरे ख्याल से आप लोगों को ये वाली लाइन अच्छे से समझ में आई होंगी। तो एक बार मैं ये चारों लाइनें आपको एक साथ बजा के दिखा देता हूँ इस तरीके से। अब ये चारों की चारों लाइन हमें फिर से रिपीट करनी है इस तरीके से, और फिर से वही लाइन आ जाएगी। तो अब सारी लाइनों को मैं एक बार एक एक करके रिपीट करके बता देता हूँ। तो सबसे पहले लाइन, फिर इसके बाद, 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 फिर इसके बाद फिर से वो रिपीट हो जाएगी लाइन, फिर इसके बाद फिर से रिपीट होगी, फिर इसके बाद, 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 फिर इसके बाद फिर से रिपीट हो जाएगी। दोस्तों ये वीडियो यहीं तक रहने देते हैं। अगर आप इस सॉन्ग को आगे भी सीखना चाहते हैं तो कमेंट कर कर बताइएगा। ये वीडियो कैसा लगा, कितना समझ में आया, इस बारे में कमेंट कर कर जरूर बताइएगा। और अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना तो बनता है आपका। आपके लाइक्स मेरी स्माइल को क्रिएट करते हैं, तो प्लीज़ अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं और अगर उन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ फटाफट कीजिए, जिससे मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच जाए। तो प्रैक्टिस कीजिए इस धुन की। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।